यूवक त्वारा बिलासपुर के कोठी पूल पर हैंड वॉक हैरत अंगीज कारणामे की वाइरल वीडियो ने शोशल मीडिया पर संसनी मचा दी है जब यूवक से मीडिया टीम ने संपरक्षादर तो यूवक बॉलिवूड सेलिवर्टी मार्शल आर्ट ट्रेनर निकला उसके पिता रतन सिंग ठाकूर एलाइसी में एजन्ट का काम करते हैं जबकि माता ग्रेनी हैं मुनिश ठाकू ने बताया कि उसका बच्चपन सही मार्शल आर्ट सीखने का सपना था लेकिन इस प्रकार की कोई भी सुवधा हिमाजल परदेश में ना होने से वह यह सीख नह उसने निजी कंपनी में काम किया लेकिन मार्शल आर्ट के अव्यास में बादा आने नहीं दी कुछ धन अर्जित किया उसके उपरांत मुंबई में एक मार्शल आर्ट संसान में परवेश लिया जहां पर उसने मार्शल आर्ट की पूर्ण सिक्षा ग्रहन की मार्शल ज़भ बतान अविनेता टाइगे श्राफ से अभिनेता टाइगे श्राफ की इंशन अकार्भी यद्त मेर्सकिशन प्रापतकर मार्शल आर्ट श्राफ कारा निशपी, मैं या बिरफे करता हूं और आज कर लोगों को यहां पर ट्रेनिंग दे रहा हूं ओनलाइन ट्रेनिंग देता हूं तो जो लोग मतलब वीडियो वाइरल हुई थी उसका जो हैंड्स्टेंड वॉक था वो लोग पूछ रहे थे कि आप इतना कैसे चल दिये सर यह तो एक तो पहली बात यह त करता अपनी ट्रेनिंग में जैसे देली सुबह दो गंटे ट्रेनिंग करता हूं शाम को दो गंटा ट्रेनिंग करता हूं दिन में कंडीशनिंग करता हूं और रहा है जそうですね कि सार हमारा गोल मतलब कैसे बनाए हम एक तो बड़ी बात नल एक गोल रखो अपना, ज्यादा मतलब गोल बनाने का कोई फाइदा नहीं है, कोई बोल रहा है कि मैं आज डॉक्टर बनूँगा, आज मैं इंजिनीरिंग करूँगा, कल को कुछ और करेगा, तो कल को मतलब कुछ भी नहीं बन पाऊ गए, और दूसरी बात जो लोग बोलते हैं क कि कमपेडिशन आपके स्कूल अकेले जाते थे, मतलब वही है ना कि अगर स्कूल अकेले जाते तो कमपेडिशन किस बात का, कमपेडिशन रखो, कमपेडिशन है तो मतलब आप अपनी ट्रेनिंग करोगे, हाड करोगे, और दूसरी बात रही कि लोग मुझ से बूछते हैं कि सर आपको घरवालों ने स्पोर्ट किया कि नहीं किया तो घरवाले अगर किसी दूपना मतलब जो भी अगर आपके पास टैलेंट है तो लोग आपके पास खुद आते हैं बॉली बुड हो या पंजाबी इंडस्ट्री या चाहे बाहर हो कहीं भी तो आपको लोग मतलब बुलाते हैं तो आपके पास टैलेंट होना चाहिए और दूसरी बात रही ये कोविड-19 की वज़ा से सारा मतलब महौल खराब हो गया जैसे ये खुलता है उसके बाद हम इनके साथ वीडियो शूट करेंगे और इनको ट्रेनिंग करवाएंगे अजवल हिमाचल के लिए बिलासपुर से सुरिंदर जंबाल की रिपोर्ट